Hello friends, welcome to Radha kitchen tadka. आज हम बनाएंगे Diwali special gulab jamun की रेसिपी। इतनी जल्दी, इतनी झटपट घर में आसानी से बनाएंगे। इसके लिए यहाँ मैंने लिए हैं एक कप चीनी और एक कप पानी। थोड़े से डाल देंगे केसर के धागे, बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है तो डाल दीजिए, अगर नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। और दो हरी इलायची तोड़कर डाल दी है अच्छे से फ्लेवर के लिए। इसे रख देंगे गैस पर और बॉयल आने तक इसे अच्छी तरह से पका लेंगे। चला देंगे एक बार ताकि चीनी नीचे से चिपके ना। ये देखिए बॉयल आ गया है चाशनी में। बॉयल आने के सिर्फ दो मिनट तक ही इसे पकाना है, इसमें कोई तार वगैरह नहीं बनाना है आपको। और ये देखिए दो मिनट हो गए हैं, एक बारी चेक कर लेते हैं। बिल्कुल हल्की सी चिपचिपी चाशनी चाहिए, बहुत गाढ़ी हमें चाशनी नहीं चाहिए, हल्की चिपचिपी चाशनी चाहिए। गैस को ऑफ कर देंगे और इसे ढक कर रख देंगे। और आज ही गुलाब जामुन बनाएंगे हम ब्रेड से, बिना मावा, बिना पनीर, बिना खोया के झटपट। इसके चारों तरफ से जो ये ब्लैक पार्ट है इसका, ये एजिज हटा देंगे और ऐसे बिल्कुल क्लीन कर लेंगे इसे। अभी लेंगे एक बाउल और बाउल के अंदर इसे तोड़ कर डाल लेंगे। आप चाहें तो मिक्सी में भी इसे ग्राइंड कर सकते हैं, बट आप तोड़ कर डालेंगे तब भी आपको अच्छे से ये मैश करना है हाथ से और ये जो ब्रेड है ये पूरी तरह से सॉफ्ट हो जाएंगे। अभी इसके अंदर हम डालेंगे मिल्क पाउडर, बहुत अच्छा सा फ्लेवर देने के लिए। और मिल्क पाउडर यहाँ मैंने अमूल का लिया है, आप कोई भी ले सकते हैं जो आपके पास अवेलेबल हो। तीन चम्मच डाल दिए हैं मिल्क पाउडर, इसी से आएगा खोए वाला टेस्ट मिल्क पाउडर से। अच्छी तरह से एक बार हम इसे मिला लेंगे और इसके बाद इसके अंदर डालेंगे हम दूध। दूध आपको बहुत ज़्यादा एक साथ नहीं डालना है, चम्मच से डालेंगे, एक एक कर कर चम्मच डालेंगे, थोड़ा थोड़ा कर कर दूध डाल देंगे। ये देखिए एक चम्मच डाल दिया है, एक बार मिला लेंगे और फिर से इसके अंदर एक चम्मच और दूध डाल देंगे। इसी तरह से इसे बिल्कुल स्मूथ डो बनाने तक हम अच्छी तरह से मसल लेंगे। मिल्क पाउडर और ब्रेड अच्छी तरह से मिक्स हो जाने चाहिए, सॉफ्ट सा डो बनकर तैयार हो जाना चाहिए। हार्ड डो बिल्कुल नहीं लगाना है, इस बात का आप ध्यान रखिए। अगर आपका डो हार्ड होगा तो आपके गुलाब जामुन भी हार्ड ही बनेंगे। अगर आपने सॉफ्ट डो लगाया तो आपके गुलाब जामुन सॉफ्ट बनेंगे। और और भी अच्छा फ्लेवर देने के लिए एक चम्मच डाल दिया है देसी घी, ताकि इसमें अच्छा सा फ्लेवर आए, खुशबू आए और ये सॉफ्ट बने रहें। अच्छी तरह से इसे मल लेंगे। दस मिनट के लिए इसे रेस्ट पर छोड़ना है अच्छी तरह से इसका डो लगाने के बाद। ये देखिए डो लगकर तैयार है। दस मिनट के लिए रेस्ट देंगे और दस मिनट के बाद हाथ पर लगा लिया है थोड़ा सा घी और इससे बना लेंगे हम बॉल्स। फ्रेंड्स, I hope आपको पसंद आ रही होगी आज की रेसिपी। दिवाली पर इतनी झटपट, इतनी आसान तरीके से आप भी अपने घर गुलाब जामुन बनाइए। अगर वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन प्रेस करें ऐसी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए। सारी ही बॉल्स बना ली है, बिल्कुल क्रैक फ्री होनी चाहिए बॉल्स। और ऑयल भी रख दिया था मैंने गैस पर, उसी के अंदर डाल देंगे हम एक एक कर कर ये बॉल्स डाल देंगे जो हमने अभी बनाई है मिल्क पाउडर और ब्रेड से।
अभी ये बहुत सॉफ्ट है, आपको डायरेक्ट करछी इसके ऊपर नहीं लगानी है। हल्का सा ऑयल को इसके ऊपर ऐसे चलाना है ताकि ये थोड़ा सा अलटते पलटते हुए इसे सेकेंगे। मीडियम फ्लेम पर सेकना है, लो टू मीडियम फ्लेम पर, ज़्यादा हाई फ्लेम पर इसे फ्राई बिल्कुल नहीं करना। अगर ज़्यादा हाई फ्लेम पर आपने फ्राई किया तो आपके गुलाब जामुन अंदर से कच्चे रह जाएंगे, प्रॉपर सिक नहीं पाएंगे। इसलिए आपको मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे फ्राई करना है। पहले लो फ्लेम पर करें, उसके बाद एक से दो मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर कर दें। अभी लो फ्लेम पर फ्राई कर रही हूँ मैं। ये देखिए हल्का सा कलर आना स्टार्ट हो गया है। पलटते रहेंगे। अगर आपने एक साइड से ऐसे ही छोड़ दिया तो एक साइड से ज़्यादा सिक जाएंगे और दूसरी साइड से कलर कम आएगा। इसके लिए अलटते पलटते हुए आपको इसे फ्राई करना है। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक ज़रूर कर दें। पहली बार है चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले, बेल आइकन प्रेस करें ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए। ये देखिए काफ़ी अच्छा कलर आ गया है, देख सकते हैं आप। आपको जितना डार्क कलर चाहिए आप उतना डार्क कर सकते हैं। ये कलर बिल्कुल परफेक्ट है गुलाब जामुन बनाने के लिए। अगर आपको काला जामुन बनाना है तो आप थोड़ा सा ज़्यादा डार्क कलर कर लें। अभी इसे निकाल लेते हैं और एक प्लेट में निकाल लेते हैं। उसके बाद इसे डालेंगे चाशनी के अंदर। बिल्कुल गरम-गरम ही डालने हैं आपको। यहाँ चाशनी भी हमारी गरम है, बहुत ज़्यादा अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई है तो उसे एक बारी गरम कर लें। डाल देंगे चाशनी के अंदर और इसे छोड़ देंगे दो से तीन घंटे के लिए। आप ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं। दो से तीन घंटे के बाद हमारे गुलाब जामुन तैयार हो जाएंगे खाने के लिए। अभी इसे रख देते हैं साइड में। दो घंटे के बाद देखिए गुलाब जामुन बिल्कुल तैयार हैं। चाशनी पी चुके हैं गुलाब जामुन और देख सकते हैं काफ़ी अच्छे फूल चुके हैं। अभी इन्हें सर्व कर लेंगे। तो इस दिवाली आप भी बनाइए घर पर बिल्कुल शुद्ध तरीके से, हाइजीनिक तरीके से, घर में ही बिल्कुल फ्रेश, अच्छे और सॉफ्ट गुलाब जामुन जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी होते हैं और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। अभी मिल्क पाउडर से भी गुलाब जामुन बनाने की रेसिपी लेके आ रही हूँ मैं एक दो दिन में। और ये देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं, देख सकते हैं बिल्कुल जूसी हैं। I hope video पसंद आई होगी। प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दे। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले। Thanks for watching.